हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम unboxing करने वाले हैं सिल्वर लीड के फ्लाईबोटिक सीरीज के एक एचडी कैमरा drone की। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका जो नाम है वो है बम्पर drone एचडी। तो फिलहाल अभी दोस्तों इसके बॉक्स को आप अच्छी तरीके से देख लीजिए, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है। दोस्तों यहाँ पर ये इंडोर और आउटडोर दोनों में फ्लाई किया जा सकता है। आपको इसमें हैंडलेस मोड मिल जाता है, वीडियो एंड फोटोग्राफी के लिए आपको कैमरा मिल जाता है, एलईडी लाइट मिल जाती है। बाकी दोस्तों इस drone को आप इंडोर एंड आउटडोर दोनों में फ्लाई कर सकते हैं। बाकी ये up down left right forward backward और 360 फ्लिप सब कुछ करता है। बाकी दोस्तों ये drone ऑटो होवरिंग भी करता है और साथ ही में आपको इस drone में माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट भी मिल जाता है और साथ ही में मिलता है एक वीजीए कैमरा। तो चलिए दूसरी साइड से इस बॉक्स को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि हमें इस बॉक्स के अंदर क्या क्या एसेसरीज मिलने वाली हैं। तो यहाँ पर चार हमें प्रोपेलर्स मिलेंगी और एक लिपो बैटरी के साथ एक यूएसबी चार्जर मिलेगा और एक ट्रांसमीटर और एक क्वाडकॉप्टर। तो चलिए बैक साइड से हम इस बॉक्स को देख लेते हैं। तो यहाँ पर इसमें काफ़ी सारी डिटेल दी गई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों रिमोट की फुल फंक्शन के बारे में आपको बहुत अच्छी तरीके से डिटेल में बताया हुआ है। और दोस्तों ये जो drone है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में आता है और 10 प्लस एजीज इसमें मार्क किया हुआ है और आउटडोर एंड इंडोर दोनों में फ्लाई किया जा सकता है। सिक्स एक्सिस जायरो इसमें है और ये drone फोर चैनल में आता है। दोस्तों इस drone की जो सबसे अच्छी बात है कि ये एक वाटरप्रूफ drone है, आप इसे पानी पे भी लैंड करा सकते हैं और सीधा ज़मीन पर भी लैंड करा सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो इसका प्राइस मेंशन किया गया है दोस्तों, उतना महंगा ये नहीं मिलता है, उससे थोड़ा सा कम में ही मिलता है। तो अभी आप इसके बॉक्स को ही देख लीजिए अच्छे से, प्राइस के बारे में हम बाद में बात करेंगे कि इसका कैमरा वगैरह क्या है और कैसा ये फ्लाई करता है। तो फ़िलहाल अभी हम इसकी unboxing कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें बॉक्स के अंदर क्या-क्या मिलता है। उसके बाद ही हम चलेंगे ग्राउंड में और देखेंगे कि ये कैसा फ्लाई करता है। तो यहाँ सबसे पहले आप देख सकते हैं हमें मिलता है एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल, जो कि हमारे drone कैमरा के लिए और हमारे रिमोट के लिए एक ही इंस्ट्रक्शन मैनुअल है। तो भाई ये जो इंस्ट्रक्शन मैनुअल है ये किसी न्यूज़पेपर से कम नहीं है, पूरा का पूरा न्यूज़पेपर हमें दे दिया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों इसे इंस्ट्रक्शन मैनुअल कहना सही नहीं होगा, ये एक न्यूज़पेपर है। तो न्यूज़पेपर में काफ़ी अच्छी डिटेल शो की गई है, जैसे कि आप देख सकते हैं रिमोट के फुल फंक्शन के बारे में भी अच्छी तरीके से बताया हुआ है और drone कैसे फ्लाई करना है ये सब कुछ इसमें बहुत अच्छी सी डिटेल किया हुआ है। तो फिलहाल अभी मैं आगे आपको सब कुछ बता दूंगा। अभी इस न्यूज़पेपर को हम रखते हैं साइड में और इन सभी चीज़ों को अभी बॉक्स से हम बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद एक एक करके मैं सभी चीज़ें आपको अच्छी तरीके से दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं सारी चीज़ें बॉक्स के बाहर आ गई हैं और सबसे पहले ये है हमारा एक पैकेट। तो चलिए देख लेते हैं इस पैकेट के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है। तो जैसे कि आप सिंपली देख ही सकते हैं यहाँ पर हमें एक चार्जर मिलता है, जो कि आप देख सकते हैं सिल्वर लीट ब्रांड का नाम इस पर छपा हुआ है। और बाकी यहाँ पर इसकी एक चार्जर इंडिकेटर लाइट है जो कि ग्रीन कलर की जलती है। तो फिलहाल इस चार्जर को आप अच्छी तरीके से देख लीजिए। और यहाँ पर है इसका चार्जिंग सॉकेट।
इसी में आप बैटरी को लगा सकते हैं। बाकी ये जो बैटरी है, यही वो बैटरी है जो कि उस चार्जर से चार्ज होती है और ये दोस्तों हमारे drone की बैटरी है जो कि 3.7 वोल्ट 850 mAh की बैटरी है। तो काफ़ी अच्छी बैटरी है और काफ़ी अच्छा फ्लाई टाइम भी दे सकती है। और बाकी तो हमें फ्लाई करके ही पता चलेगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ इसे चार्ज कैसे करना है। आपको सिंपली चार्जर में कुछ इस तरीके से लगाना है और यहाँ पर ग्रीन कलर की जब आप चार्जिंग पे लगाएंगे तो लाइट जलेगी। जब वो ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगी चार्जिंग पे लगे हुए तो आपकी जो बैटरी है वो फुल चार्ज हो जाएगी drone की। उसके बाद आपको चार्जर में से इसे हटा लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये है हमारा दूसरा पैकेट जिसके अंदर हमें चार एक्स्ट्रा प्रॉपलर्स मिलती हैं। तो यहाँ पर जो ये प्रॉपलर्स हैं भाई, ये किसी प्रोफेशनल drone जैसी प्रॉपलर्स देखने में लगती हैं क्योंकि काफ़ी बड़ी बड़ी हैं और एकदम मतलब देख सकते हैं कितनी बड़ी इसकी प्रॉपलर्स हैं, मेरे पूरे हाथ पे आ रही हैं। और दोस्तों ये जो drone है आपको शायद कैमरे में इतना बड़ा ना लग रहा हो, ये drone भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है साइज़ में और प्रॉपलर तो एकदम मतलब प्रीमियम सी लग रही है, एकदम साइंस साइंस ही है इन प्रॉपलर्स में, कुछ मज़ा ही आ रहा है देखने में। तो फिलहाल अभी इन्हें साइड में रखते हैं और यहाँ पर देख लेते हैं अपने drone के रिमोट को। तो जैसे कि दोस्तों आप देख ही सकते हैं यहाँ आपको इसमें दो जॉयस्टिक्स मिलती हैं। तो यहाँ पर जो पहले वाली जॉयस्टिक है उससे आप drone को up down left rotate and right rotate कर सकते हैं। सेकंड वाली जो जॉयस्टिक है उससे फॉरवर्ड बैकवर्ड या लेफ्ट राइट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर ये वाला जो बटन है इससे लेफ्ट रोल या राइट रोल कर सकते हैं। और इधर की साइड में आपको left trim and right trim मिलता है। और ये है फोटो एंड वीडियो के लिए बटन, देख सकते हैं। और यहाँ पर ये जो है फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड ट्रिम है। और इधर की साइड में आपको मिलते हैं इमरजेंसी स्टॉप का बटन और टेक ऑफ का बटन, जैसे कि आप देख सकते हैं। और बाकी दोस्तों इसी के बराबर में आप देखेंगे तो ये हैंडलेस मोड के लिए बटन है और नॉर्मल मोड के लिए है। और इसी के बराबर में ऑन ऑफ का बटन मिलता है। और ऑन ऑफ के बटन के जस्ट ऊपर आपको दो इंडिकेटर लाइट्स मिल जाती हैं। तो यहाँ पर जो रेड वाली लाइट है वो पावर की लाइट है और जो सेकंड वाली लाइट है वो है आपके drone के हैंडलेस मोड की लाइट। और बैक साइड में आप दोस्तों इसमें बैटरी डाल सकते हैं। बाकी चलिए रिमोट को नीचे रख देते हैं और अभी देख लेते हैं अपने drone को। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि drone का साइज़ कितना ज़्यादा बड़ा है, मेरा हाथ भी इसके सामने छोटा सा लग रहा है। और बाकी तो आप इसे देख ही सकते हैं, ये जो drone है पूरी तरह से इसमें बहुत ही अच्छी लुकिंग देने की कोशिश की गई है। जैसे कि देख सकते हैं बम्पर drone की ब्रांडिंग इसमें दोनों तरफ की गई है। और जस्ट यहाँ पर ऊपर की साइड में एक कैप है जो कि एक वाटरप्रूफ कैप है, इसी के अंदर इसकी सारी चीज़ें कंपोनेंट्स लगाए गए हैं। और नीचे की साइड में आप देख सकते हैं इसका कैमरा लगा हुआ है, लेकिन कैमरे को भी आप देख सकते हैं आ, किसी कैप से बिल्कुल बंद किया गया है, जिसकी वजह से ये वाटरप्रूफ बन जाता है। तो यहाँ से भी इसमें पानी नहीं जा सकता। तो चलिए मैं आपको ये कैप हटा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर दो लॉक लगे होते हैं, उसके बाद आप इसे खोल के इस कैप को हटा सकते हैं। देख सकते हैं इस कैप के चारों तरफ भी रबड़ लगाई हुई है, जिसकी वजह से इस कैमरे के अंदर भी अगर आप पानी में लैंड कराते हैं तो भी आपके drone के कैमरा में पानी नहीं जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये कैप इसे पानी से तो बचाती ही है, साथ में इसे ये धूल मिट्टी से भी बचाती है। तो इसके कैमरा बिल्कुल क्लियर ही रहता है, आपको केवल कैप को ही साफ करना है। बाकी ऊपर की साइड में आप देख सकते हैं ये वाली जो कैप है इसकी ऊपर की साइड में ये भी वाटरप्रूफ है। इसके अंदर इसकी बैटरी वगैरह लगती है और इसका सर्किट बोर्ड इसी के अंदर लगता है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको घुमा के इसे कुछ इस तरीके से खोल लेना है और ये वाला जो सॉकेट है ये बैटरी का सॉकेट है। बाकी यहाँ नीचे की साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर लगता है माइक्रो एसडी कार्ड, जैसे कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, ये इसका माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट है। तो चलिए मैं आपको एक बार माइक्रो एसडी कार्ड इसमें लगा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों अभी मेरे पास फ़िलहाल चार जी बी का माइक्रो एसडी कार्ड है, तो इसी को मैं इसमें लगाने वाला हूँ। बाकी मुझे नहीं पता कि ये कितने जी बी तक सपोर्ट करता है। तो चलिए फ़िलहाल अभी हम अपने माइक्रो एसडी कार्ड को अपने drone में लगा लेते हैं। तो सिंपल है बिल्कुल, जैसे आपको फ़ोन में लगाते हैं वैसे ही आपको इसमें भी माइक्रो एसडी कार्ड को लगा देना है। तो देख सकते हैं मेरा जो माइक्रो एसडी कार्ड है वो बहुत अच्छी तरीके से हमारे drone में अटैच हो गया है। अब इसके बाद हमें बैटरी को भी अपने drone में अटैच करना है। तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से बैटरी को आपको इसके अपार्टमेंट में रखना है। तो देख सकते हैं इस तरीके से रखना है और इसके बाद इस तार को आपको यहाँ पर कनेक्ट कर देना है। दोस्तों इस drone में एक ही प्रॉब्लम है कि इसमें आपको ऑन ऑफ का बटन नहीं मिलेगा, बार बार आपको drone की बैटरी के तार को हटाना होगा और लगाना होगा। तो फिलहाल मैं इसको ऑन ही छोड़ रहा हूँ। देख सकते हैं इंडिकेटर लाइट वर्क कर रही है। तो यहाँ पर दोस्तों इतनी बड़ी तो प्रॉब्लम नहीं है ऑन ऑफ का बटन नहीं होने से, क्योंकि बैटरी भी अगर दोस्तों हम ऑफ भी कर देते हैं लेकिन तार कनेक्ट रहता है तो उसमें बैटरी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। लेकिन इसमें जब हम बैटरी का तार ही हटा देंगे तो बैटरी भी ख़राब नहीं होगी। तो चलिए अभी फ़िलहाल इसे लॉक कर देते हैं। तो अभी बैटरी हमारी अच्छी तरीके से इसमें डल गई है। तो यहाँ पर दोस्तों drone मैंने आपको अच्छी तरीके से दिखा दिया है। तो चलिए अभी फ़िलहाल हम अपने रिमोट में बैटरी डाल लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों नॉन चार्जेबल या चार्जेबल दोनों में से कोई भी बैटरी आप डाल सकते हैं। फिलहाल मैं नॉन चार्जेबल यूज़ कर रहा हूँ, तो ये एक बार डालने में कम से कम चार पाँच महीने तो इजीली चल ही जाएंगी। तो देख सकते हैं रिमोट ऑन करते ही इसकी इंडिकेटर लाइट वर्क कर रही है, तो इसका मतलब हमारा रिमोट सही वर्क कर रहा है। तो फिलहाल अभी हमें क्या करना है, फर्स्ट वाली जॉयस्टिक को ऊपर और नीचे करना है, तो हमारा जो रिमोट है वो drone से कनेक्ट हो जाएगा, लेकिन फ्लाई नहीं होगा जब तक आप इसे टेक ऑफ नहीं कर लेते। तो यहाँ पर आपको टेक ऑफ का बटन मिलता है, जैसे ही आप टेक ऑफ के बटन को प्रेस करेंगे आपका drone जो है वो फ्लाई करना स्टार्ट कर देगा। तो देख सकते हैं काफ़ी स्टेबिलिटी के साथ ऊपर की साइड में हमारा जो drone है वो उठा है टेक ऑफ के बटन को प्रेस करते ही। तो चलिए दोस्तों अभी लेके चलते हैं इसे ग्राउंड में और करते हैं इसकी फ्लाइंग टेस्टिंग और इसकी कैमरा टेस्टिंग। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हम ग्राउंड में आ चुके हैं और हमने अपने drone को भी टेक ऑफ कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लुकिंग तो इसकी बहुत ही अच्छी आती है फ्लाई होते वक्त, साथ ही में इसकी स्टेबिलिटी भी आपको बहुत ज़्यादा कमाल की मिल जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि ये कितनी अच्छी तरीके से फ्लाई कर पा रहा है, क्योंकि इसमें वन की टेक ऑफ है तो ये एक मिनिमम हाइट पे जाके रुक जाता है। तो ये इसकी मिनिमम हाइट है, इतनी हाइट पे जाके रुक जाता है। जब तक आप हाइट ऊपर नहीं करेंगे तब तक ये ऊपर नहीं जाएगा। जो फर्स्ट वाली जॉयस्टिक है उससे हाइट बढ़ाई जाती है, तो थोड़ा सा अगर आप इसे ऊपर करेंगे तो ये थोड़ा सा और ऊपर जाके रुक जाएगा।
तो इस तरीके से ये जो होता है ये बैरोमीटर हाइट सेट होता है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, आपको बिल्कुल भी फ्लाई करने के लिए इसे मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत ईजीली बच्चा भी इसे फ्लाई कर सकता है क्योंकि बहुत अच्छी तरीके से ये स्टेबिलिटी के साथ फ्लाई करता है। बाकी दोस्तों इसमें सिक्स एक्सिस जायरो तो आपको मिल ही जाता है, साथ ही में वन की टेक ऑफ भी मिलता है और हैंडलेस मोड भी आपको मिल जाता है, जिसकी वजह से दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा स्टेबिलिटी के साथ फ्लाई कर लेता है। तो यहाँ पर दोस्तों कुल मिला के देखें तो इस drone में स्टेबिलिटी जैसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इस drone के बारे में। तो drone के बारे में कुछ चीज़ें खास हैं जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि एक बम्पर drone है, तो ये दोस्तों दीवार से भी टकराता है तो ये बाउंस करके हट जाता है, नीचे नहीं गिरता है। ये इसकी बहुत ही अच्छी चीज़ है। अगर आप इसे रूम में भी फ्लाई करते हैं तो भाई ये आप कितनी भी दीवार में टक्कर मारते रहिए इससे तो ये टूटेगा नहीं, क्योंकि ये जब भी टक्कर लगती है तो थोड़ा सा पीछे हट जाता है दीवार से टकरा के, और दीवार से भी टकरा के रुक जाता है तो फ्लाई करता रहता है वहीं पर, गिरता नहीं है। क्योंकि दोस्तों इस drone के जो प्रोपेलर है उसके चारों तरफ रबर लगाई हुई है, जिसकी वजह से ये बाउंस करता है। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ मेरे को लगी है, इसी वजह से मैंने कहा था कि बच्चा भी इसे फ्लाई कर सकता है, क्योंकि ये जब भी दीवार से टकराएगा तो रबर जो है इसे बाउंस कर देगी और ये थोड़ा सा पीछे हट जाता है, तो इस वजह से ये दीवारों से टकराने में नीचे नहीं गिरता है। बाकी दोस्तों इस drone में आपको तीन स्पीड मोड मिल जाते हैं, जो कि एक है फर्स्ट स्पीड मोड जिसमें ये काफ़ी स्टेबल और धीरे-धीरे से आगे की साइड में फ्लाई करता है। सेकंड स्पीड मोड में ये काफ़ी फास्ट हो जाता है और थर्ड में तो ये बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से फ्लाई करता है। तो थर्ड स्पीड मोड का आप तभी इसका यूज़ कीजिएगा जब हवा थोड़ा सा तेज़ चल रही हो। बाकी अगर बिल्कुल भी ग्राउंड में हवा ना हो तो आप इसकी फर्स्ट स्पीड मोड का ही यूज़ कीजिएगा। और दोस्तों सेकेंड स्पीड मोड का यूज़ आप थोड़ी बहुत हवा में कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि ये drone आपको वाटरप्रूफ मिलता है या फिर नहीं। तो यहाँ मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ कि ये वाटरप्रूफ drone है, आप इसको पानी से टेक ऑफ कर सकते हैं और पानी पे ही लैंड भी कर सकते हैं। हाँ, वहाँ पे इसमें पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं जाएगा और पानी से इसे कोई नुकसान भी नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों इसके नीचे जो इसका कैमरा लगा हुआ है उस पर भी आपको एक रबर के साथ कैप मिल जाती है जो कि वाटरप्रूफिंग का काम करती है, और साथ ही में ऊपर की साइड में भी एक कैप मिल जाती है, उसमें भी रबर लगाई हुई है जो कि वो भी वाटरप्रूफिंग का ही काम करती है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो drone है ये एक वाटरप्रूफ drone है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके रिमोट कंट्रोल रेंज की। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो drone है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में आता है। तो यहाँ पर दोस्तों इसकी जो रिमोट कंट्रोल रेंज है आपको कम से कम 30 से 40 मीटर की मिल जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि 30 से 40 मीटर का बहुत बड़ा एरिया होता है, आप इजीली इसे बहुत बड़े ग्राउंड में फ्लाई कर सकते हैं, आपको रेंज की कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आने वाली है।
तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इसकी बैटरी की। तो यहाँ पर दोस्तों इस drone की जो बैटरी है वो 3.7 वोल्ट 850 mAh की बैटरी मिलती है, जो कि दोस्तों इसी के साथ आए हुए चार्जर से 20 से 25 मिनट में फुल चार्ज हो जाती है और उसके बाद दोस्तों आप 8 से 10 मिनट इस drone को लगातार फ्लाई कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा फ्लाई टाइम है और काफ़ी जल्दी ये चार्ज हो जाता है। तो यहाँ पर बैटरी की भी आपको इस drone में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। तो यहाँ पर ये जो drone है ये मैंने सात हज़ार रुपये का परचेज़ किया है फ्लिपकार्ट से। अगर आप भी इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक को फॉलो करके फ्लिपकार्ट पे जाके डायरेक्ट इसे परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले इसकी वीडियो को देख लेना पूरी तरीके से। अगर आपको ये अच्छा लगता है तभी आप इसे परचेज़ करना, क्योंकि दोस्तों इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपको इस drone के लिए मेमोरी कार्ड नहीं मिलता है और मेमोरी कार्ड नहीं मिलेगा तो आप इसकी कैमरा को कैसे यूज़ करेंगे, आपको अलग से परचेज़ करना पड़ेगा मेमोरी कार्ड। और यहाँ पर मेरे पास चार जी बी का मेमोरी कार्ड पहले से ही पड़ा था तो वही मैंने इसमें लगाया था तो वो चल गया था, तो कोई भी दिक्कत नहीं आई। लेकिन अगर आपके पास पहले से मेमोरी कार्ड नहीं होगा तो आपको परचेज़ करना पड़ेगा। तो मेमोरी कार्ड की तो दोस्तों इसमें दिक्कत है, आपको अलग से परचेज़ करना ही पड़ेगा अगर आप इस drone को लेते हैं। इसके साथ आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। बाकी दोस्तों बात करते हैं इसकी स्टेबिलिटी की। तो यहाँ पर दोस्तों इस drone में आपको कुछ ज़्यादा ही स्टेबिलिटी मिलती है, बहुत ही अच्छी स्टेबिलिटी है इस drone में, कोई भी दिक्कत वैसे तो नहीं है। लेकिन अगर दोस्तों आप इसे ऊंचाई पे फ्लाई करते हैं और हवा तेज़ चल रही हो तो इसकी जो रबर है वो हवा को एब्जॉर्ब कर लेती है, यानी पता नहीं क्या हवा इसके शायद अंदर भर जाती है रबर में और ये कुछ हिलने लगता है और नीचे आने लगता है। तो भाई तेज़ हवा में तो इसे फ्लाई नहीं किया जा सकता, ये भी इसकी एक बड़ी प्रॉब्लम है। और बाकी तो मुझे इसमें कोई भी दिक्कत नहीं नज़र आई है। बाकी चलिए चलते हैं इसकी कैमरा टेस्टिंग की तरफ। तो यहाँ पर अभी आप इसका कैमरा देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी रिकॉर्डिंग ये कर लेता है, लेकिन इसमें कुछ दिक्कतें हैं मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपको वाईफाई ट्रांसमिशन इसमें देखने को नहीं मिलता है, जो आप इसमें मेमोरी कार्ड लगाते हैं उसी में ये फुटेज रिकॉर्ड होती है और बाद में आपको देखने को मिलती है, साथ के साथ आपको देखने के लिए नहीं मिलती है। तो मेरे हिसाब से आपको ये भी नहीं पता होता कि वो रिकॉर्ड क्या कर रहा है, तो ये ऑटोमेटिक ही रिकॉर्ड कर लेता है। लेकिन जिधर की साइड में दोस्तों आपके कैमरे का मुंह होगा उधर की चीज़ें यही रिकॉर्ड करेगा। और देख सकते हैं इसमें एक और प्रॉब्लम है कैमरे में, ये नीचे नीचे लेता है, सामने की साइड अगर आप देखना चाहें आसमान की साइड तो बहुत मुश्किल ही ये देखता है, बिल्कुल नीचे की साइड में ये देखता रहता है। तो ये इसमें प्रॉब्लम है और बाकी तो मुझे इसमें कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आई है। स्टेबिलिटी तो इसमें बहुत ही ज़्यादा है, तो कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो आप पूरी वीडियो को देखने के बाद अगर आपने देख ली है, अगर आपका मन करता है तभी आप इसे परचेज़ कीजिएगा, वरना तो इसे परचेज़ बिल्कुल मत कीजिएगा।